ओके दोस्तों, HyperOS 2 का अपडेट आ चुका है China में। अभी India में नहीं आया है या ग्लोबल में नहीं आया है, लेकिन China में इसे लॉन्च किया जा चुका है एंड अभी बीटा टेस्टिंग वगैरह चल रही है एंड इसमें बहुत सारे फीचर्स लाए गए हैं। तो पब्लिकली कब तक अवेलेबल होगी, तो China में भाई दिसंबर तक एंड India में आते आते मार्च अप्रैल मई तक का तो टाइम लगेगा। बट क्या कुछ नए नए फीचर्स आए हैं ये ऑलरेडी आउट हो चुका है। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा HyperOS 2 यानी कि MIUI 16 का फीचर्स के बारे में। बहुत ही कमाल के हैं, ज़रूर पूरा देखना। सबसे पहला जो ज़बरदस्त फीचर है ना वो है मूवी लाइक लॉक स्क्रीन। तो आपने देखा होगा HyperOS के साथ इंट्रोड्यूस हुआ था कि आपका जो लॉक स्क्रीन है वो कुछ ऐसा है जहाँ पे आप डेप्थ इफेक्ट देख सकते हो। बेसिकली उन्होंने iOS को कॉपी किया था यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे, लेकिन अब ये लोग उस चीज़ को एक स्टेप और आगे लेकर के जा रहे हैं। अब सिर्फ फोटोज़ ही नहीं, वीडियोज़ में भी आपको डेप्थ इफेक्ट देखने को मिलेगा। जो टाइम होगा, क्लॉक होगा, वहाँ पे आपको ओवरलैपिंग देखने को मिलेगा वीडियो वॉलपेपर्स में भी, जिसकी वजह से आपका जो लॉक स्क्रीन है वो और भी ज़्यादा अलाइव फील होगा। वॉलपेपर को लेकर के एक और फीचर ये है कि अब आपको AI generated dynamic wallpaper देखने को मिल जाएगा। तो HyperOS 1 में अपडेट आया था कि आप वॉलपेपर को जनरेट कर सकते थे AI के ज़रिए, लेकिन वो स्टैटिक वॉलपेपर था। लेकिन अब आप डायनेमिक वॉलपेपर भी AI के ज़रिए जनरेट कर सकते हैं एंड वो बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत वीडियो टाइप वॉलपेपर आप बना सकते हैं। मतलब लॉक स्क्रीन को इन्होंने इतना ज़्यादा इंप्रूव कर दिया है कि HyperOS लॉक स्क्रीन के मामले में one of the best OS हो चुका है एंड इवन वॉलपेपर्स के मामले में। <laughs> उसके अलावा दोस्तों Xiaomi ये क्लेम करता है कि इन्होंने HyperOS के एनिमेशन को सुधारा है, तो इसलिए अब आपको जो है एनिमेशन और भी ज़्यादा बेहतर दिखेंगे। हालांकि एनिमेशन के बारे में बहुत ज़्यादा बातें इन्होंने नहीं की, बट ओवरऑल HyperOS में ऑलरेडी बहुत अच्छे एनिमेशन हैं, तो HyperOS 2 में उसे और भी ज़्यादा बस इंप्रूव किया गया है। Xiaomi ये भी क्लेम करता है कि इस बार विजेट्स भी आपको और भी ज़्यादा अच्छे मिलते हैं, और भी ज़्यादा एक्सपेंडेबल विजेट्स मिलते, मिलते हैं। मतलब HyperOS में ही आपको मिलता था एक्सपेंडेबल विजेट जिसके आप साइज़ को चेंज कर सकते थे, लेकिन अब ये लोग कहते हैं कि आप और भी ज़्यादा विजेट्स के साथ आप खेल सकते हैं, और भी ज़्यादा विजेट्स को आप यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो जिस तरह से विजेट्स में थोड़े बहुत विजुअल चेंजेस किए गए, उसी तरह से सिस्टम के ऐप्स में भी किए गए हैं। तो जो सिस्टम के ऐप्स हैं उनके अंदर की एनिमेशन, उनके अंदर की जो विजुअल अपील है वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो चुकी है। जैसा कि आप वेदर एप्लीकेशन वगैरह में देखते हैं कि भैया जब बारिश होती है तो बारिश का एनिमेशन आता है, सनी वेदर होता है तो सनी वेदर का एनिमेशन आता है। तो यहाँ पे आपको बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत एनिमेशन यहाँ पे देखने को मिलेंगे पूरे के पूरे सिस्टम ऐप्स में। HyperOS की सबसे अच्छी बात यह है ना कि ये सिर्फ और सिर्फ स्मार्टफोन्स के लिए नहीं बना है, ये बना है पूरे के पूरे इकोसिस्टम प्रोडक्ट्स के लिए। यानी कि HyperOS इंटीग्रेट किया जा रहा है धीरे धीरे आपके टैबलेट्स में, आपके स्मार्ट वॉचेज़ में, आपके अलग अलग डिवाइसेस में, गैजेट्स में, चाहे वो ईयरफोन से लेकर के छोटे मोटे गैजेट से लेकर के बड़े बड़े इनके स्मार्ट आईओटी डिवाइसेस क्यों ना हो, चाहे वो आपके एयर प्यूरीफायर्स हो, एसी हो, कुछ भी हो, तो उन सब में HyperOS को लाया जा रहा है। तो एक तरह से ये लोग इकोसिस्टम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए HyperOS 2 के साथ में जो वॉच फेसेस है वो और भी ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। टीवी में आपको नए नए स्क्रीन सेवर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। साथ ही साथ जिन स्मार्ट टीवीज़ को HyperOS 2 का अपडेट मिलेगा उनमें आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल एंड यहाँ पे टॉगल्स का कंट्रोल सेंटर वगैरह भी देखने को मिल जाएगा, जो कि एक अलग ही तरह से डिज़ाइन किया गया है। एंड यहाँ पे आपको सीमलेस इंटीग्रेशन देखने को मिल जाएगा आपके smart watches, tablet, smartphone and smart TV के बीच में। तो यहाँ पे आपको HyperOS 2 कनेक्टिविटी को, इंटीग्रेशन को एक स्टेप और भी ज़्यादा आगे लेकर के जाता है। सो, यहीं पे फीचर लेकर के आया गया है Hyper Connect का। Hyper Connect बेसिकली यही फीचर है कि आपके अलग अलग डिवाइसेस को एक साथ जोड़े। तो आप चाहो तो अपने स्मार्टफोन के स्क्रीन को अपने टैबलेट के स्क्रीन पर देख सकते हो, अपने स्मार्टफोन के एप्लीकेशन को उठा करके अपने टैबलेट में खोल सकते हो, या फिर उस एप्लीकेशन को पिन कर सकते हो टैबलेट में। तो जब भी मन करे आपके टैबलेट से अपने फ़ोन का ऐप खोलने का, तो आप ये ऐसा बिल्कुल ईजिली यहाँ पे कर पाओगे। तो जी हाँ, टैबलेट से स्मार्टफोन के ज़रिए कॉल भी कर सकते हो, मतलब कि इस टैबलेट में ही कॉल वगैरह पिकअप करना भी पॉसिबल है, नोटिफिकेशन वगैरह देखना भी पिकअप है। लेकिन सिर्फ यही नहीं, अगर आप अपने स्मार्टफोन में कोई वीडियो देख रहे हो एंड टीवी में आपका कोई जो है यहाँ पे वीडियो वगैरह चल रहा है एंड आप चाहते हो कि थोड़ी देर के लिए मैं अपने टीवी में स्मार्टफोन का वीडियो खोलूँ, तो आप ऐसा कर सकते हो पीआईपी मोड में भी। तो जी हाँ, टीवी के लिए भी पीआईपी मोड लाया गया है। एक और चीज़ अच्छी ये आई है कि आपको यहाँ पे वियरेबल जेस्चर देखने को मिल जाता है। तो जो लोग स्मार्ट वॉचेस का इस्तेमाल करते हैं जिसमें HyperOS 2 होगा, उसमें आपको यहाँ पे जेस्चर्स देखने को मिल जाएंगे, which means कि लेट्स से आपके पास अलग अलग डिवाइसेस है, स्मार्ट टीवी है, आपके पास एयर प्यूरीफायर्स है, तो आपको बस चुटकी बजाना है वो स्मार्ट वॉच पहनते हुए, तो उस गैजेट की तरफ ऐसे करके चुटकी बजाओगे तो टीवी ऑन हो जाएगा, या फिर आप रोबोट की तरफ करोगे तो वो क्लीनिंग करने लगेगा, या फिर एयर प्यूरीफायर की तरफ चुटकी बजाओगे तो वो ऑन हो जाएगा। अब आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि आजकल जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट आता है किसी भी ब्रांड में, वो मोस्टली होता है ए आई बेस्ड, कि उसमें ए आई के कौन कौन से फीचर आए हैं। तो इसलिए यहाँ पे HyperOS 2 में भी बहुत सारे ए आई के फीचर्स आए हैं, तो इसलिए इसे Hyper AI कहा गया है। जैसे कि आप ए आई के जरिए जनरेट कर सकते हैं इमेजेस को, तो आप कुछ भी टाइप करेंगे एंड उससे वो इमेज बन जाएगा। या फिर अगर आपने कोई नोट्स में स्केच वगैरह बनाया है एंड आप चाहते हो कि उसका लाइफ लाइक पिक्चर बन जाए, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो किसी भी स्केच से आप लाइफ लाइक पिक्चर जनरेट यहाँ पे कर सकते हैं। या फिर लेट्स अगर कोई वेबसाइट वगैरह आपका कोई इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, बहुत सारा फॉर्म है फिलअप करना है, तो एआई के जरिए आप वहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। यानी कि एआई आपके जो है इन्फॉर्मेशन को याद करके एक तरह से रखेगा एंड आपको ज़्यादा हैसल नहीं होगा कोई भी फॉर्म वगैरह फिलअप करने में। तो एआई फिल का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। उसके अलावा आपको यहाँ पे एआई का राइटिंग टूल्स मिल जाता है। तो लेट्स से आपने कोई भी पैराग्राफ पढ़ा, उसे आपको छोटा करना है तो राइटिंग टूल्स की मदद से आप कर सकते हैं, वो समरी समरी निकाल करके दे देगा। या फिर आप ईमेल लिख रहे हैं उसमें आपको हेल्प चाहिए, या फिर एसईओ कंटेंट्स वगैरह बनाना है, या फिर वर्ड्स को सुधारना है, ग्रामर को सुधारना है, तो उन सब के लिए यहाँ पे राइटिंग टूल्स भी देखने को मिल जाता है। उसके अलावा ये आपके कॉल को डिटेक्ट करेगा कि कोई फ्रॉड तो आपके साथ नहीं हो रहा। तो अगर कोई स्कैमर है कॉल पे तो ये आपको बता देगा कि पॉसिबली स्कैम है, या फिर आप किसी को ओटीपी वगैरह बताने जा रहे हो तो ये आगाह कर देगा कि आप ओटीपी शेयर मत कीजिए। तो यहाँ पे एआई के ज़रिए आपको फ्रॉड डिटेक्शन भी मिलता है। बाकी जी हाँ, आप अपने कॉल को ट्रांसक्राइब, ट्रांसक्रिप्ट वगैरह सब कुछ कर पाओगे। तो बहुत सारे एआई के फीचर मिलते हैं इस बार। बाकी गाइज यही सब फीचर्स है जो कि आपको यहाँ पे HyperOS 2 में मिलता है। उसके अलावा Xiaomi ये कहता है कि हम लोगों ने HyperOS 2 को बनाया है अपने सेल्फ डेवलप्ड कर्नल के ऊपर में, इस वजह से इसमें चार चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुई है। सबसे पहला परफॉर्मेंस है, दूसरा है ग्राफिक्स, तीसरा है नेटवर्क एंड जो फोर्थ है सिक्योरिटी। तो ये चार चीज़ों पे इन्होंने बेसिकली ज़्यादा काम किया है। मैं कहूँगा कि बहुत ही ज़्यादा फीचर्स तो देखने को नहीं मिलते HyperOS 2 में, बट जितने भी फीचर्स लाए गए हैं वो मैं कहूँगा कि बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। स्पेशली जो लॉक स्क्रीन पे डायनेमिक एआई वॉलपेपर है या फिर जो वीडियो वॉलपेपर में डेप्थ डिटेक्शन है वो हमारे फ़ोन को एक नया ही लुक देने वाला है। बट जी हाँ, एक बात मैं कहूँगा कि xiaomi को अपने गेम को थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, कंट्रोल सेंटर को और भी ज़्यादा इंप्रूव करना पड़ेगा, कस्टमाइजेशन को और भी ज़्यादा इंप्रूव करना पड़ेगा, और भी ज़्यादा स्टेबल सॉफ्टवेयर देना पड़ेगा एंड हाइपर ओएस को ग्लोबल में ज़्यादा से ज़्यादा फीचर देना पड़ेगा, इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा फीचर देना पड़ेगा, क्योंकि जितने भी मैंने फीचर्स बताए हैं ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि इनमें से मोस्टली फीचर्स सिर्फ और सिर्फ चाइना में ही रह जाए एंड ग्लोबल में या इंडिया में देखने को नहीं मिले। एंड अगर ऐसा होता है तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, बहुत ही बेकार हो जाएगा। तो अगर आप पूछेंगे कि कब आएगा हाइपर ओएस 2 का अपडेट, तो मैं आपको बता दूं चाइना में बीटा टेस्टिंग शुरू हो चुकी है एंड बाई नवंबर ये लोग जो है बहुत सारे डिवाइसेस को अपडेट दे देंगे, जैसे कि जो भी प्रीमियम डिवाइसेस है xiaomi 14, xiaomi 15 तो आउट ऑफ द बॉक्स आएगा हाइपर ओएस 2 के साथ में, उसके अलावा xiaomi 13 Pro वगैरह, xiaomi 13, 14 Ultra वगैरह, इन सबको तो मिल जाएगा। लेकिन जो redmi के डिवाइसेस होंगे वो आपको दिसंबर जनवरी तक देखने को मिलेगा एंड जो पुराने डिवाइसेस होंगे अप टू redmi 12 तो वहाँ तक आपको यहाँ पे लगभग जनवरी फरवरी मार्च यानी कि फर्स्ट हाफ ऑफ ट्वेंटी twenty twenty five तक देखने को मिलेगा, यानी कि थोड़ा सा डिले होगा अपडेट आने में। इवन xiaomi कहता है कि जो एआई के फीचर्स है वो भी आपको दिसंबर में आएगा। तो चाइना में जब इतना टाइम लग रहा है तो इंडिया में भी आने में टाइम लग जाएगा। तो मैं यहाँ पे पूरा का पूरा लिस्ट ऑफ डिवाइसेस छोड़ दूंगा जहाँ से आप जो है पता लगा सकते हो कि कौन कौन से डिवाइसेस में आने वाला है। एंड जी हाँ, redmi 12 तक आएगा, redmi Note 11 को भी नहीं मिलेगा, redmi Note 11 Pro को भी नहीं मिलेगा HyperOS 2, Redmi Note 12 के बाद से सभी डिवाइसेस को मिलेगा। ओके <laughs> तो इंडिया में मई तक का मुझे लग रहा है कि आएगा। बस फीचर्स देर आओ पर दुरुस्त आओ, फीचर्स सारे लेकर के आना, तब मज़ा आएगा, राइट। बाकी दोस्तों ये था मेरा पूरा का पूरा वीडियो हाइपर ओएस 2 के बारे में। आप बताओ आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, बुरी लगी, जो भी है फीडबैक दो। आपके लिए थोड़े थोड़े ही वीडियोज़ बट लेकर के आऊँगा। Okay, bye bye. <laughs>